हेलो बच्चों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Board Exam Study में। बच्चों आज के क्लास में हम लोग कवर करेंगे 12th class geography का फर्स्ट चैप्टर लेकर क्या है, जिसका नाम क्या है, मानव भूगोल प्रकृति एवं विशेष क्षेत्र है। बच्चों इससे पहले इसका हम लोग फुल्ली एक्सप्लेनेशन के साथ इस चैप्टर को पूरा कंप्लीट कर लिए हैं। साथ साथ में आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी प्रोवाइड कर दिए हैं, यानी जितने सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट उस चैप्टर से आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था उन सभी क्वेश्चन को मैंने आपको यानी प्रोवाइड कर दिए हैं। साथ साथ में आज आज जो हम लोग यानी कवर करने वाले हैं इस चैप्टर का जितने सारे आपका जो है Subjective Question जो है इंपॉर्टेंट है उन सभी क्वेश्चन को आप लोगों तक हम प्रोवाइड करने वाले हैं। इससे जो है आपको बाहर एक भी जो है क्वेश्चन सब्जेक्टिव का देखने को नहीं मिलेंगे आपके एग्जाम में, ठीक है। क्योंकि उम्मीद करता हूं कि आपको जितने सारे इसमें क्वेश्चन लिया गया है ये बहुत ही अति महत्वपूर्ण है, इसलिए आपको इन सभी क्वेश्चन को नोट करते चलना है, है ना। आपको एक भी क्वेश्चन यहां से जो है बाहर आपको देखने को नहीं मिलेंगे बच्चों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से कि आप लोग जो बच्चे नए आ रहे हैं चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लेंगे और साथ साथ में अपने अपने फ्रेंड्स के ग्रुप वगैरह जहां भी है हर जगह आप लोग शेयर करें ताकि इससे आपके दोस्त लोगों को भी जो है हेल्प हो पाएंगे। ओके, तो चलिए डियर स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप ग्रुप ज्वाइन नहीं कर पाए तो इस, इस नंबर पे हाई हेलो लिख करके आप सेंड कर सकते हो। उसके बाद एक लिंक जाएगा, उस लिंक पे आप क्लिक करके आप जो है ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए बच्चों हम लोग स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आपके स्क्रीन पर फर्स्ट क्वेश्चन आ गया है, मानव विकास क्या है, है ना, what is human development. अगर हम बात किया जाए मानव विकास की, अगर बात किया जाए तो मानव विकास से तात्पर्य लोगों का क्या, लोगों के अंदर क्या विकल्प को विकसित करना ही तो क्या है, ये मानव विकास है, ठीक है। लोगों के पास क्या हो, विकल्प हो, ठीक है। अगर बात करें, अगर फॉर एग्जाम्पल के तौर के तौर पर अगर बात किया जाए तो पहले हम लोग क्या करते थे कि प्रकृति के, प्रकृति का क्या करते थे, सामना करते थे। अगर आंधी हो रहा है या तूफान या बारिश हो रहा था तो उस टाइम जब इन सभी चीजों का विकास नहीं हुआ था, यानी जब टेक्नोलॉजी नहीं था जिस टाइम, उस टाइम की बात कर रहे हैं, तो लोग क्या करते थे, यानी प्रकृति का सामना कर रहे थे, ठीक है। अगर तूफान आ रहा है, बारिश हो रहा तो उसका क्या करते थे, सामना करते थे। लेकिन अगर आप क्या हो, गर्मी लग रही तो हम लोग क्या करते हैं, उसका जो है क्या, हम लोग के पास अभी क्या है, विकल्प है, बहुत सारे विकल्प है। अगर गर्मी लग रही है तो हम लोग क्या करते हैं, फैन, एसी, है ना, कूलर लेकर के आते हैं। अगर आंधी या तूफान आ रहा तो हम लोग क्या करते हैं, घर में जाते हैं। तो अभी क्या है, टेक्नोलॉजी अभी जो है प्रौद्योगिकी आ गया है, ठीक है। ये सारा मेरे पास क्या है, ये विकल्प है। तो यही तो है क्या, मानव विकास है। तो मानव विकास को आप बहुत आसानी से जो है बच्चों समझ सकते हैं कि मानव विकास क्या, बहुत सारे विकल्प होना चाहिए। सिर्फ जो है क्या, आर्थिक क्षेत्र के ही मामले में सिर्फ क्या होना चाहिए, विकास मतलब क्या होना चाहिए, विकल्प नहीं होना चाहिए। सामाजिक क्षेत्र में हो, सांस्कृतिक और राजनीतिक, इन सभी क्षेत्रों में क्या विकल्प को ही परिवर्तन परिवर्तित करना ही तो क्या है, मानव विकास है, ठीक है। तो बच्चों उम्मीद है कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया है, मानव विकास क्या है, बहुत ही आसानी से आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है, कि लोगों के पास क्या हो, विकल्प हो। ओके, चलिए आगे हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे बच्चों दूसरा नंबर क्वेश्चन देख पा रहा है, मानव भूगोल को परिभाषित कीजिए। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, आपको समझना है। देखिए अगर मानव भूगोल की अगर परिभाषा की अगर बात किया जाए तो बहुत सारे भूगोलवेत्ता है, अपना अपना सब कुछ जो है क्या यानी मत दिया। उसमें से जो है सबसे महत्वपूर्ण परिभाषा किसका रहा, रेटजेल का और एलएनसी एलएनसी सैंपल का रहा। तो उन सभी का जो हम यानी परिभाषा को लेकर के आए। जैसे मानव भूगोल को अगर परिभाषित करें तो बहुत सारे अपना अपना मत दिया था, लेकिन अगर रेटजेल के अनुसार अगर मानव भूगोल को देखा जाए तो मानव भूगोल मानव समाज और धरातल के धरातल के मध्य संबंधों का संश्लेषण अध्ययन करना ही तो क्या है, मानव भूगोल है, ठीक है। जब पृथ्वी पर यानी अर्थ पर जब क्या यानी मनुष्य आया, उसके साथ जो है किस तरह का यानी कनेक्टिविटी रहा, किसके साथ यानी अर्थ के साथ जो है मनुष्य का किस तरह का एक्टिविटी रहा, यही तो क्या है, समाज के साथ उस तरह का किस तरह का एक्टिविटी कनेक्टिविटी रहा, यही तो क्या है मतलब मानव भूगोल है, ठीक है। तो इसी के बारे में कौन कहा है, रेटजेल के अनुसार ये मानव भूगोल है, ठीक है। उसके साथ जो है क्या यानी हुआ है, उन सभी चीजों का जो है मध्य संबंधों को जो ही क्या संबंधों का अध्ययन ही तो क्या है, मानव भूगोल है, है ना। अब एलन चर्चिल सैंपल के अनुसार मानव भूगोल अस्थिर जो पृथ्वी और क्रियाशील मानव के मध्य परिवर्तनशील संबंधों का ही नाम जो क्या है, ये क्या है, मानव भूगोल ही है, ठीक है। तो बच्चों आपको अभी मैं क्या बता रहा, किसके बारे में बता रहे थे, मानव भूगोल के बारे में बता रहे थे, ओके। तो आप इन चीजों को जो है ना नोट कर लीजिएगा, मानव भूगोल क्या है, बहुत ही आसानी से आप जो है इन चीजों को समझ सकते हैं, ओके। चलिए आगे देखेंगे। अब हम लोग आपके स्क्रीन पे तीसरा नंबर क्वेश्चन बच्चों देख पा रहे हैं, मानव भूगोल के कुछ उपक्षेत्र के नाम बताइए। देखिए ये क्वेश्चन जो है ना आप देखे होंगे, अगर प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बैंक अगर आपके पास है तो क्वेश्चन बैंक आप देखे होंगे तो ये क्वेश्चन बहुत बड़ा आपका जो एग्जाम है रिपीट हुआ है, यानी मानव भूगोल के कुछ उपक्षेत्र के नाम आपको जो है पूछेंगे, दो तीन चार पांच, तो आपके लिए हम बहुत सारे जो है इसका उपक्षेत्र लेकर के आए, उसमें से आपको लगभग जो है ना सभी बच्चों को पांच जो है ना याद रखना है, जो मेरे साथ आप लोग रिपीट करते चलिएगा। और साथ साथ में आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगा कि आप लोग कमेंट में भी जो है करते लिखते रहें, ताकि इससे आपका क्या हो जाए, क्लास में ही जो है याद हो जाएंगे। अगर पूछा जाए मानव भूगोल के उपक्षेत्र के नाम अगर आपसे पूछा जाएगा तो देखिए व्यवहारवादी भूगोल हो जाएगा, ये क्या है, बिल्कुल ये व्यवहारवादी भूगोल जो है मानव भूगोल का उपक्षेत्र है। एंड सामाजिक कल्याण भूगोल, सामाजिक कल्याण भूगोल क्या है, मानव भूगोल के उपक्षेत्र है, ठीक है। तो बिल्कुल याद रखिएगा। सांस्कृतिक भूगोल, देखिए तो बहुत आसान भाषा है, ये सारा चीज तो आप याद रख सकते हैं। जैसे कि ये छोटा छोटा वर्ड सबको आपको याद रखिएगा, कम से कम आपको पांच से छह याद रखना है, है ना। लिंग भूगोल हो जाएगा, ऐतिहासिक भूगोल हो जाएगा, चिकित्सा भूगोल आ जाएगा, सैन्य भूगोल आ जाएगा, संसाधन भूगोल आ जाएगा, कृषि भूगोल आ जाएगा, औद्योगिक भूगोल आ जाएगा, क्या विपणन भूगोल आ जाएगा, पर्यटन भूगोल आ जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का भूगोल आ जाएगा, जनसंख्या भूगोल आ जाएगा, अधिवास भूगोल आ जाएगा। तो ये किसके अंतर्गत आता है, मानव भूगोल क्या क्या है, ये उपक्षेत्र है, है ना। व्यवहारवादी भूगोल, सामाजिक कल्याण भूगोल, सांस्कृतिक भूगोल, है ना, लिंग भूगोल, ऐतिहासिक भूगोल, इन सभी चीजों के बारे में हम लोग किसमें अध्ययन करते हैं, मानव भूगोल में अध्ययन करते हैं। और इसका उपक्षेत्र जो है ये सभी है। जैसे कि लिंग भूगोल की बात किया जाए तो कहाँ का किसी क्षेत्र का अगर हम लोग लिंग अनुपात निकालते हैं जैसे, है ना, उसके बाद चिकित्सा के भूगोल की अगर बात किया जाए कहाँ कितना किस तरह का जो है स्वास्थ्य का जो रेशियो क्या है, उन सभी चीजों को हम लोग जो है बच्चों देखते हैं। ये जो मानव भूगोल के उपक्षेत्र ये जो आप लोग के लिए काफी इंपॉर्टेंट था, इन सभी को मैं जो है नोट कर लिया और उम्मीद है कि आप लोग इन सभी चीजों को जो है नोट करते चलिएगा, ओके। चलिए, और उम्मीद है कि आप लोग जो है कर लिए होंगे, ओके। चलिए आप देखते हैं, हम लोग क्वेश्चन देखिएगा, फोर नंबर क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, काफी इंपॉर्टेंट है बच्चों, है ना। बिल्कुल आपको जो है ना बारीकी से समझ रहा है इन चीजों को। देखिए निश्चयवाद क्या है, सबसे पहली बात देखिए आपको कभी कभी क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, निश्चयवाद क्या है, नीतिवाद क्या है, ठीक है। तो इनके बारे में अगर आपको जानना है तो अगर नीतिवाद या निश्चयवाद की अगर हम बच्चों बात किया जाए तो इसका जो है ना ये पुरानी विचारधारा, ये है क्या है, एक बहुत यानी पुरानी विचारधारा है। जब इसके अनुसार विकास की प्रारंभिक यानी जब विकास का जो प्रारंभिक अवस्था था मानव का, मानव प्रकृति वातावरण से जो है अधिक प्रभावित हुआ, यानी मानव जो है किससे यानी अधिक प्रभावित हुआ था, प्रकृति से, है ना, प्रभावित हुआ और उन्हें प्रकृति के आदर्शों के अनुसार अपने आप को जो क्या करते थे लोग ढालते थे। पहले क्या था, टेक्नोलॉजी नहीं था, है ना, टेक्नोलॉजी नहीं था तो क्या करते थे लोग जो है ना क्या यानी प्रकृति के अनुसार अपने आप को ढालते थे।
अगर तूफान आ रहा है तो तूफान का सामना करना, है ना, सुनामी आ रहा है तो उसका भी सामना करना, आंधी, भूकंप, यानी कोई भी चीज आ रहा है तो उसका क्या करते थे लोग, सामना करते थे, ठीक है। उसी के अनुसार अपने आप को जो है मनुष्य ढाल लिया था। तो इसी को ही क्या कहा, निश्चयवाद कहा गया। अब क्या है, जैसे कि आपको ढाल लिया, इसके कारण मानव जो है सामाजिक विकास की अवस्था आदिम था। उस टाइम क्या था, सामाजिक मतलब विकास नहीं था, उतना डेवलपमेंट नहीं था। जैसे कि यहाँ आपको बताया गया प्रौद्योगिकी, यानी प्रौद्योगिकी इंग्लिश में क्या कहा जाता है, टेक्नोलॉजी। उस टाइम जो था टेक्नोलॉजी बहुत ही कम था, है ना, निम्न था। उस, उस अवस्था में मानव जो है प्रकृति की, प्रकृति का सुनता था, है ना, या किसका सुनते थे, प्रकृति का सुनता था, और उसकी प्रचंडता से भयभीत था, यानी डर था, डर था कि अगर हम कुछ गलत कर रहे हैं, कुछ कर रहे हैं तो क्या होगा, प्रकृति के जो है प्रचंड से लोग जो है क्या डरते थे, उसका क्या करते थे, पूजा करता था। मनु, इसमें मनुष्य का स्थान गौण था। ओके, तो ये था क्या आपका, यानी निश्चयवाद क्या था। तो निश्चयवाद के बारे में डियर आपको उम्मीद है क्या है हमें समझ में आ गया होगा। आप जो अभी निश्चयवाद के बारे में मैंने आपको बताया कि निश्चयवाद क्या है, कि लोग जो है ना पहले जो आदिम जमाने में क्या थे, मनुष्य जो है किसका, यानी प्रकृति का ही सुनता था और प्रकृति के अनुसार ही अपने आप को ढाल लेते थे। इसी को ही क्या कहा गया, निश्चयवाद कहा गया है ना। अब हम लोग चलते हैं संभववाद विचारधारा, है ना। चलिए अब हम लोग बात करते हैं किसके बारे में, संभववाद क्या है। तो बच्चों इस बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर संभववाद की बात किया जाए तो देखिए ये जो था क्या, जस्ट निश्चयवाद का उल्टा क्या है, संभववाद है। अब क्या हो गया, हम लोग जो है ना प्रकृति के क्या, प्रकृति का क्या सामना कर सकते हैं। अभी हम लोग के पास क्या हो गया, यानी इतना डेवलप हो गया, हम लोग के पास इतना विकल्प आ गया कि हम लोग अब जो है किसका सामना कर सकते हैं, प्रकृति का सामना कर सकते हैं। जैसे इस, इस विचारधारा के अनुसार मनुष्य पर्यावरण और परिवर्तन करने में समर्थन है। हम लोग अभी चाहेंगे तो पर्यावरण को ही क्या करते हैं, हम लोग परिवर्तन कर देते हैं। आप कहाँ क्या देखने जाइएगा, अगर कहीं ऐसे ऐसे इलाके हैं, अभी देखिए सऊदी, दुबई में देखिए अभी क्या हुआ कि बारिश नहीं हो रही थी तो वहां क्या केमिकल के माध्यम से बारिश करवाया गया। तो क्या ये तो क्या किसको बदलाया, प्रकृति को ही ना चैलेंज किया, प्रकृति का ही जो परिवर्तन कर दिया, पर्यावरण में ही तो परिवर्तन लाया, ठीक है। यही तरह वह प्रकृति, जैसे कि रेगिस्तानी इलाकों में जहाँ बारिश नहीं होती तो वहाँ केमिकल से जो क्या करा जाता है, बारिश करवाया जाता है। तो ये क्या था, संभववाद। संभववाद क्या है, तो ये संभववाद ही है जो हम लोग क्या प्रकृति के जो है क्या सामना कर सकते हैं, उसको चेंज कर सकते हैं, हैं। तो प्रकृति के अनेक संभववाद का इच्छा अनुसार अपने आप को क्या करना, अपने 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 लिए उपयोग कर सकते हैं। मानव एवं पर्यावरण के परस्पर संबंध में यह जो है विचारधारा मानव केंद्रित है, यानी संभववाद विचारधारा क्या है, मानव केंद्रित है। मानव खुद से जो है ना प्रकृति को जो है चेंज कर सकता है, है ना, उसका सामना कर सकता है। तो यही क्या बच्चों संभववाद है, यानी निस्वाद का जस्ट उल्टा आपका क्या होगा, संभववाद विचारधारा होगा। तो बहुत ही आसानी से उम्मीद है कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। हम्म जैसे कि अभी आपको फॉर एग्जांपल के तौर पर अगर बताया जाए, जैसे कि अगर अभी आप वर्षा हो रहा है तो हम लोग क्या करते हैं, छाता लेकर के, रेनकोट वगैरह लेकर के हम लोग निकलते हैं। तो ये क्या है, उसका सामना कर रहे हैं, क्योंकि अभी क्या हो गया, ये टेक्नोलॉजी आ गया, उस तरह का चीजें आ गया। अगर मान लो अगर आपको इमरजेंसी में कहीं निकलना हो, बारिश हो रही है, तो क्या आप बारिश में जा सकते हैं? अभी आप जा सकते हैं, पहले आप नहीं जा सकते हैं, आपको भीगते हुए जाना पड़ता था। लेकिन अभी क्या है, अभी हम लोग के पास क्या है, टेक्नोलॉजी है। अभी हम लोग कार, बहुत तरह ऐसी चीजें हैं जो हम लोग जो है उसका सामना करके हम लोग जो है सही टाइम पे जो है कहीं भी पहुंच सकते हैं। तो ये क्या है, संभववाद है बच्चों।
तो ये उम्मीद है कि ये चीज भी आपको समझ में आ गया होगा। अब हम लोग बात करते हैं मानव भूगोल की आर्थिक क्रिया क्रियाएं कौन सी है, है ना, इनके बारे में तो आपका ये क्वेश्चन है। मानव भूगोल की आर्थिक क्रियाएं क्या है, तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है। मनुष्य की आर्थिक क्रियाएं जैसे कि भूगोल वातावरण में रहता हुआ मनुष्य क्या उससे प्रभावित होकर जीवन निर्वहन के लिए जो है अपना जीवन यापन करने के लिए, है ना। मनुष्य की आर्थिक क्रिया क्या है, जैसे भौगोलिक वातावरण में जब रहते हैं हम लोग, अभी कहाँ भौगोलिक वातावरण में ही रह रहे हैं, तो मनुष्य क्या करते हैं अपने जीवन यापन के लिए उससे प्रभावित होकर, यानी वातावरण से प्रभावित होकर, भौगोलिक वातावरण से प्रभावित होकर जीवन निर्वाह के लिए, अपने जीवन यापन करने के लिए क्या करते हैं, वो उसके अंतर्गत आता है। और ऐसे कार्य कार्य में खेती करना, कारखानों में काम करना, लकड़ी काटना, मछली पकड़ना आदि, यानी ये सभी जो भी कार्य करते हैं ये सब क्या है, मानव भूगोल की क्या आर्थिक क्रिया है, जिससे हमें क्या मिलता है, जिससे हम अर्न करते हैं, जिससे हम पैसा कमाते हैं, यही तो क्या है मानव भूगोल की आर्थिक क्रिया है। चाहे कोई भी इसमें बिजनेस हो, कोई मछली पकड़ करके अपना जो है क्या करते हैं, अर्न करते हैं, कोई लकड़ी काट करके करते हैं, कोई घर में किसी का काम करके करते हैं, कोई कारखाना फैक्ट्री वगैरह चला करके जो है क्या करते हैं, अर्न करते हैं। तो यही क्या है मानव भूगोल की क्या आर्थिक क्रिया है ये। तो ये बच्चों तो बहुत आसानी से आप जो है जवाब दे सकते हैं, हम्म, है ना, कल कारखाना फैक्ट्री वगैरह सभी। चलिए, तो ये मानव भूगोल की आर्थिक क्रियाएं था, तो ये भी आपको जो है ना काफी इंपॉर्टेंट है, है ना, सभी को आप लोग जो है ना नोट करते चलिएगा। आगे देखिएगा प्रकृति का मानवीकरण क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। चलिए इस चैप्टर का तो तीन या चार क्वेश्चन तो बहुत ही इंपॉर्टेंट, जैसे निश्चयवाद, प्रकृति का मानवीकरण, मानव का प्रकृतिकरण, इस तरह का क्वेश्चन आपका जो है ना चार पांच क्वेश्चन यहाँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मानव विकास, मानव विकास का परिभाषा, है ना, तो ये सभी चीजें के बारे में, मानव भूगोल का परिभाषा, ये सभी क्वेश्चन आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखते हैं क्या, प्रकृति का मानवीकरण, यानी लोग क्या है कि प्रकृति का यानी मानवीकरण, प्रकृति पर ही मनुष्य क्या था उस टाइम जो क्या निर्भर, हाँ देखिए प्रकृति के मानवीकरण का व्याख्या का अर्थ है कि उसमें मनुष्य प्रकृति से जो है डरता था, उस पर निर्भर नहीं रहता था, है ना। क्या करता था, प्रकृति का मानवीकरण की व्याख्या का अर्थ है कि उसमें मनुष्य प्रकृति से क्या करता था, डरता, वो उस पर निर्भर नहीं रहता, बल्कि मनुष्य प्रकृति से स्वतंत्र रहता और उस उसे अपने अनुसार बदलाव कर सकता है। तो यही क्या है प्रकृति का मानवीकरण, यानी मनुष्य जो है प्रकृति पर अभी क्या हो गया, हावी हो गया, उस पर जो है काबू कर लेता है। तो यही क्या है प्रकृति का मानवीकरण। जैसे कि मैंने इसका कई बार एग्जाम्पल आपको बताया कि अगर कोई भी अगर चीजें, अगर कोई भी चीजें आता है या कोई भी मतलब परेशानी हो रही है तो हम लोग क्या करते हैं उसके टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके, है ना, उसका सामना करते हैं। तो यही क्या है प्रकृति का मानवीकरण बच्चों, ठीक है। चलिए जैसे कि आंधी आना, वर्षा आना, तो हम लोग के पास क्या अभी बहुत सारा चीज जो है हम लोग के पास चीजें हैं जो हम लोग उसका इस्तेमाल करके जो हम लोग अपना कार्य को करते हैं। तो ये क्या है प्रकृति का बच्चों मानवीकरण ही है, है ना। प्रकृति स्वतंत्र रहता है, प्रकृति से अभी हम लोग क्या है स्वतंत्र है। पहले क्या था, मान, मानव का प्रकृतिकरण था, यानी मनुष्य जो है प्रकृति के ही ऊपर निर्भर रहता था, उसी के आदेश अनुसार यानी चलना पड़ता था। अगर कोई कार्य हो रहा है, है ना, अचानक बारिश हो रही है तो हम लोग बारिश का सामना करके ही उस कार्य को करना पड़ता था। लेकिन अभी क्या है, हम लोग के पास बहुत सारी चीजें आ गई हैं, है ना, जो कार्य भी कर सकते हैं, बारिश से कोई फर्क ही नहीं पड़ता है, ठीक है। तो ये क्या है, हम लोग यानी प्रकृति का मानवीकरण था। अब क्या हो गया, मानव का प्रकृतिकरण, यानी पूरी तरह से मनुष्य जो है प्रकृति पर हावी हो गया है, है ना। इसके अंतर्गत संभववाद विचारधारा और नवनिश्चयवाद आते हैं, जैसे कि गर्मी लगने पर हम पंखा चलाते हैं और आदि, ठीक है। चलिए अब मानव का प्रकृतिकरण क्या है, है ना, अब इसमें बात करें मानव का प्रकृतिकरण क्या है। इसमें मनुष्य के प्राकृतिकरण का अर्थ मनुष्य और प्रकृति के बीच पूर्ण जो समंजन, मनुष्य अपने आप प्रकृति के वातावरण के अनुकूल बनाते और जीने के लिए प्राकृतिक नियमों का पालन करते हैं, है ना। इसका कहने का मतलब है जो इसमें क्या है, यानी मनुष्य क्या प्रकृति के आदेशों अनुसार चलते थे, प्रकृति के ही जो है नियम अनुसार जो अपने आप को जो है ढाल लेता ही, तो क्या है ये क्या है मानव का प्रकृतिकरण, ठीक है। चलिए, जब तकनीकी विकास का स्तर जब बहुत ही निम्न स्तर था, यानी तकनीकी का कहने का मतलब टेक्नोलॉजी, प्रौद्योगिकी, उस टाइम विकास नहीं था जिस टाइम, है ना। तकनीकी कोई हम लोग के पास तकनीक ऐसा नहीं चीज था जो हम लोग उसका सामना कर सके, उसका क्या निम्न स्तर जो था, क्या उस टाइम जो था स्तर कम था, ठीक है, उस टाइम डेवलप नहीं था इन चीजों का। तब प्रकृति मनुष्य थे जो प्रकृति को ही सुनते थे, सिर्फ जो है प्रकृति का ही सुनते थे, उसके कोप से डरते थे और उसका पूजा करते थे। तो यही तो आपका क्या है, नहीं मानव का प्रकृतिकरण। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इन चीजों को जो है नोट कर लीजिएगा बच्चों। चलिए अब हम लोग चलते हैं नौ नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, निश्चयवाद और संभववाद, संभववाद के बीच अंतर स्पष्ट कीजिए, है ना। ये भी काफी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, है ना। चलिए अगर बात किया जाए निश्चयवाद और संभववाद के बीच, बीच अंतर स्पष्ट किया, जैसे कि मैंने निश्चयवाद के बारे में बता दिया, संभववाद के बीच के बारे में बताया, तो भूगोल ने मानव, मानव और प्रकृति के संबंध में भूगोलवेत्ता ने अपने अपने जो है क्या विचारों को व्यक्त किया। बहुत सारे भूगोलवेत्ता अपना अपना विचार जो व्यक्त किया गया है, जैसे कि निश्चयवाद विचारधारा के प्रतिपादक कौन थे, हम्बोल्टर थे, रीटर है, रेटजेल और कुमारी सैंपल। ये प्रकृति को जो है सर्वश्रेष्ठ मानते हैं। ये क्या मानते थे, ये सभी जो है प्रकृति को सर्वश्रेष्ठ मानते थे। ये इसका जो है निश्चयवाद विचारधारा के एक समर्थक थे। कौन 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 थे, कौन कौन सा जो भूगोलवेत्ता इसमें जो समर्थक रहते हैं थे इसका, तो याद रखिएगा निश्चयवाद, निश्चयवाद विचारधारा के समर्थक कौन थे, हम्बोल्ट थे, रीटर थे एंड रेटजेल जी थे, कुमारी सैंपल। ये प्रकृति को जो है सर्वश्रेष्ठ मानते थे। ये चीज आप लोग नोट कर लीजिएगा, ठीक है। निश्चयवाद विचारधारा के समर्थक ये रहे हैं। और मनुष्य को, मनुष्य को जो है प्रकृति के आदेशों के अनुसार अपने आप को ढालना चाहिए, है ना। ये क्या, ये जो क्या थे, यानी ये जो जितने सारे भूगोलवेत्ता थे वो सभी क्या थे, मनुष्य को अपने आप को यानी प्रकृति के अनुसार ही उसके आदेशों के अनुसार ही अपने आप को ढालना चाहिए। यानी किसका ये मत कहने का मत था, हम्बोल्ट, रीटर, रेटजेल, कुमारी सैंपल, इन सभी भूगोलवेत्ता का, ठीक है। संभववाद विचारधारा के प्रतिपादक कौन थे, लुसियन फेब्रे थे, है ना। उसमें कौन कौन थे, हम्बोल्ट, रीटर, रेटजेल, कुमारी सैंपल। और इसमें जो थे कौन थे, यानी संभववाद विचारधारा के समर्थक प्रतिपादक कह सकते हैं हम लोग, तो फेब्रे थे, फेब्रे, हाँ, प्रतिपादक जो है लुसियन फेब्रे आ, क्या था, यानी असलास इत्यादि, इसका जो है मानना है कि प्रकृति अवसर प्रदान करती है। प्रकृति हमें क्या करते हैं, लोगों को जो है अवसर प्रदान करती है और मानव उसका जो उपयोग करता है और प्रकृति का मानवीकरण किया जा सकता है। मानव अपनी आवश्यकता के अनुसार प्रकृति का जो है उपयोग कर सकते हैं, उसको उस पर चेंज कर सकते हैं। तो ये कौन था, ये संभववाद विचारधारा है। तो ये आपको समझ में आ गया, यानी निश्चयवाद आपको बताया मैंने, उसका संभववाद बताया। निश्चयवाद के समर्थक कौन कौन रहे हैं, हम्बोल्ट, रिटर, रेटजेल, कुमारी सैंपल, है ना, ये इसका नाम याद रखना है। अब संभववाद विचारधारा के जो समर्थक कौन रहे हैं, तो ये आपको मैंने बताया ल्यूसियन फेब्रे, असलास इत्यादि, ये सभी जो है क्या थे इसका, यानी संभववाद विचारधारा के समर्थक थे, है ना। हाँ चलिए, तो इसका ये कॉल था, है ना। चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, आप लोग उम्मीद है कि इनको भी आप लोग जो है नोट कर लिए होंगे। चलिए, मैंने क्या बताया आपको, निश्चयवाद और निश्चयवाद संभववाद के बीच के अंतर स्पष्ट करने के लिए मैंने बताया, ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे हम लोग अब क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। क्वेश्चन दस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, है ना, आर्थिक भूगोल के दो उपक्षेत्रों का नाम लिखिएगा। यानी आर्थिक भूगोल क्या है, देखिए आर्थिक भूगोल के दो उपक्षेत्र कौन कौन सा है, एक संसाधन भूगोल हो जाएगा, एक कृषि भूगोल हो जाएगा, दो इसका उपक्षेत्र है, है ना। इसमें क्या हो जाएगा, संसाधन भूगोल में विभिन्न प्रकार के खनिज, यानी संसाधन भूगोल में आपका क्या है, विभिन्न प्रकार के इसमें खनिज आ जाएगा संसाधन भूगोल में, जैसे कि क्या हो जाएगा, कोयला आ जाएगा, तो ये खनिज ही है ना, लोहा अयस्क हो जाएगा, जल संसाधन इत्यादि, ये सब क्या हो जाएगा, संसाधन भूगोल के अंतर्गत आएगा। ये आपको बताया मैंने आर्थिक भूगोल के दो उपक्षेत्र, आर्थिक भूगोल के दो उपक्षेत्र कौन कौन रहा, जैसे कि मतलब क्या, एक संसाधन भूगोल रहा और एक कृषि भूगोल रहा। संसाधन में आपका क्या आ जाएगा, खनिज, कोयला, है ना, क्षेत्र स्तर किया जाता है, जैसे कि कोयला, लोहे, अयस्क, जल संसाधन इत्यादि, है ना। ये कृषि भूगोल के अंतर्गत निम्न अंतर्गत कृषि के विभिन्न प्रकार के फसलों, इसमें क्या विभिन्न प्रकार के फसलें एंड आपका सस्य गहनता का अध्ययन किया जाता है, विभिन्न फसलों के प्रमुख उत्पादक क्षेत्र इत्यादि, ये सभी क्या हो जाएगा आपका, यानी कृषि भूगोल के अंतर्गत आएगा। गेहूं, जौ, चावल, यानी सब जितने सारे फसल है उन सभी चीजों का ये जो है क्या हो जाएगा, ये सब कृषि भूगोल के अंतर्गत आएगा। ठीक है, तो आर्थिक भूगोल के दो उपक्षेत्र का नाम मैंने आपको बता दिया, पहला क्या बताया, संसाधन भूगोल एंड कृषि भूगोल। ठीक है, चलिए, हाँ चलिए बहुत बढ़िया। आगे हम लोग बच्चों देखते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, भौतिक भूगोल एवं मानव भूगोल में अंतर बताइए। देखिए भूगोल के जो है कई ब्रांच हैं, है ना, कई शाखाएं हैं, उसमें से महत्वपूर्ण शाखा की अगर बात किया जाए, एक भौतिक भूगोल है एंड एक मानव भूगोल। उसमें से सबसे महत्वपूर्ण जो है मानव यानी जो है ब्रांच है, मानव भूगोल का जो है यानी शाखा है, ये जो है बहुत बड़ी महत्वपूर्ण है, है ना। हम लोग जो है भौतिक भूगोल के बारे में इलेवंथ क्लास में पढ़े हैं। तो अगर बात किया जाए भौतिक भूगोल में, तो भौतिक भूगोल में वस्तुतः भौतिक पर्यावरण यानी भौतिक पर्यावरण का अध्ययन किया जाता है। इसमें भौतिक भूगोल में क्या है, यानी भौतिक पर्यावरण का अध्ययन किया जाता है, यानी पर्यावरण के अंतर्गत जितनी सारी चीजें हैं उसमें हम लोग अध्ययन करते हैं ना। जबकि यानी मानव भूगोल में क्या, इसमें प्रकृति के साथ साथ यानी हम लोग जब भौतिक भूगोल में प्रकृति का हम लोग सिर्फ इसमें अध्ययन करते हैं, है ना, जबकि मानव भूगोल में भौतिक इसमें पर्यावरण का अध्ययन के साथ साथ हम लोग किसका यानी जो है मानवीय जगत का भी जो हम लोग इसमें संबंध है इससे, किससे, यानी मानव भूगोल से, है ना। इसमें अध्ययन करते हैं। जबकि मानव मानव भूगोल में भौतिक, प्राकृतिक एवं मानवीय जगत के बीच का संबंध, मानवीय घटनाओं, घट, परिघटनाओं का आस्थानिक वितरण तथा उसके घटित होने के कारण एवं विश्व के विभिन्न भागों में सामाजिक और आर्थिक विभिन्नताओं का अध्ययन किया जाता है। किसमें, ये हम लोग मानव भूगोल के अंतर्गत पढ़ते हैं, है ना। तो ये बच्चों ये ग्यारह नंबर क्वेश्चन जो काफी इंपॉर्टेंट था, आप लोग इनको जो भी जो है बच्चों नोट करते चलिएगा। ओके, चलिए अब हम लोग देखते हैं प्रौद्योगिकी किसी समाज के सांस्कृतिक विकास का स्तर की सूचक होती है। बिल्कुल आपको इनके बारे में बात करना है, यानी प्रौद्योगिकी टेक्नोलॉजी किसी भी समाज के समाज के सांस्कृतिक विकास का स्तर सूचक होती है, बिल्कुल है। और ये स्पष्ट करना भी आपको यानी कैसे है, अगर हम आपसे पूछा गया तो आप याद होगा टेक्नोलॉजी बिल्कुल है, है ना। चलिए अब प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी किसी समाज के सांस्कृतिक विकास के स्तर के सूचक होते हैं। प्रौद्योगिकी विकास के सांस्कृतिक विकास होता है, प्रौद्योगिकी मनुष्य पर पर्यावरण की जो है बंदिशों को कम कर आ, कम क्या है, कम रहती है। इस जैसे कि मैंने बताया आपको कि जो है लोग मतलब क्या करते हैं, अभी जो है क्या प्रकृति के अनुसार नहीं चलते हैं, है ना, उसके आदेशों के अनुसार नहीं चलते हैं, यानी उससे क्या करते हैं, उससे उसके बंदिशों को क्या करते हैं, कम करते हैं। आरंभिक अवस्था में जब प्रौद्योगिकी का स्तर क्या था, कम कम था, है, उस टाइम डेवलप नहीं था, तो मानव जो है क्या करते हैं, सामाजिक सांस्कृतिक विकास की अवस्था भी जो आदिम था। वर्तमान में सक्षम प्रौद्योगिकी के कारण समाज के सांस्कृतिक विकास का का स्तर जो है उच्च था और मानवीय क्रियाएं जो है क्रियाओं की छाप जो है सर्वत्र देखी जा सकती है। तो ये था आपका यानी क्या मैंने क्या किसके बारे में बताया, प्रौद्योगिकी किसी समाज के सांस्कृतिक विकास का स्तर है, सूचक है। इनके बारे में आप लोग उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा। अब हम लोग चलते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन जो काफी इंपॉर्टेंट है, ये आपका जो है दीर्घ उत्तर वाला प्रश्न है, ठीक है। क्या है, दीर्घ उत्तर वाला प्रश्न है, आपको इन चीजों को देखना है। चलिए ओके, अब हम लोग बात करते हैं बच्चों ग्रिफिथ टेलर द्वारा जो है प्रतिपादित नवनिश्चयवाद की संकल्पना को स्पष्ट कीजिए। अगर नवनिश्चयवाद संकल्पना जो भूगोलवेत्ता ग्रिफिथ टेलर रहे हैं, उन्होंने एक नई जो है संकल्पना की जो है की है, जो दो विचारधाराओं तथा एक पर्यावरणीय निश्चयवाद और जो है समवाद के बीच का माध्यम मार्ग को परिलक्षित करती है। जैसे कि ग्रिफिथ टेलर ने इसे नवनिश्चयवाद अथवा रुको और जाओ निश्चयवाद के नाम से संबोधित किया है। ना जो है लोग क्या यानी पूरी तरह से जो है मतलब क्या है नहीं प्रकृति के अनुसार चले, ना पूरी तरह से उसको जो है चेंज करे। तो ये एक इसकी एक विचारधारा, इसकी एक बीच की विचारधारा को ही जो क्या कहा गया बच्चों, नवनिश्चयवाद विचारधारा, है ना, जो दोनों को समर्थन है, दोनों का समर्थन करता है, ठीक है, नव निश्चयवाद विचारधारा का भी एंड समवाद विचारधारा का भी, तो उसी के बीच की विचारधारा को जो है नवनिश्चयवाद विचारधारा कहते हैं। एंड ठीक है, नवनिश्चयवाद अथवा रुको और जाओ निश्चयवाद के नाम से इसको संबोधित किया गया है। नगरों में वो शहरों के किसी निवासी जानते हैं कि चौराहों मतलब चौराहों पर यातायात को बत्ती के द्वारा जो है नियंत्रण किया जाता है, बिल्कुल है ना। लाल बत्ती का अर्थ रुको, पीले बत्ती का अर्थ क्या होता है, लाल मतलब पीले बत्ती का और लाल बत्ती, लाल और हरी बत्तियों के बीच के रुक रुकने का जो है रुक कर तैयार करने का जो है अंतराल प्रदान करती है तथा हरी बत्ती का अर्थ जो है जाओ, है ना। इसी उदाहरण को जो है दृष्टिगत रखते हुए नवनिश्चयवाद विचारधारा यह दर्शाती है कि ना तो यहाँ यहाँ मानव को जो है प्रकृति का दास बने रहने की आवश्यकता है। यानी कहने का मतलब ये है कि पूरी तरह से लोग जो है ना कि आप जो है मनुष्य जो है पूरी तरह से जो है किस पर, यानी पूरा जो है क्या प्रकृति पर निर्भर रहे, ना ही उस पर जो है इसको जो है पर्यावरणीय निश्चयवाद है ना, और ना ही यह पूर्ण मानवीय, मानवीय स्वतंत्रता यानी संभववाद की जो है दशा है। यानी जो है पूरी तरह से मनुष्य जो है ना कि यानी किस पर, प्रकृति पर पूरी तरह से जो हावी हो, हो ठीक है। अतः इस विचारधारा के अनुसार प्राकृतिक नियमों की अनुपालना करके मानव प्रकृति पर विजय प्राप्त क्या कर सकता है। यानी मनुष्य को इसमें कहने का मतलब क्या है नवनिश्चयवाद में कि मनुष्य जो है क्या प्रकृति के नियमों का अनुपालन करके मानव जो है प्रकृति पर विजय प्राप्त कर सकता है। यदि मानव प्रकृति के नियमों का अनुपालन ना करते हुए अपने भौतिक पर्यावरण के दोहन करता है तो लाल संकेतों को प्रत्युत, प्रत्युत्तर के रूप में मानव विनाश की ओर जो है बढ़ता जा रहा है, ठीक है। जो आने वाले फ्यूचर हो उन सभी के लिए जो है बहुत ही ज्यादा क्या होगा, हानि होगा, ठीक है। वस्तुतः मानव को अपने क्रियाकलापों को उन सीमाओं तक सीमित रखने की जो है आवश्यकता है जहां तक पर्यावरण को किसी तरह की कोई हानि ना पहुंचे, है ना। मानव द्वारा पर्यावरण के अन, अनदेखी कर किए जाए और अंधाधुंध विकास की परिणाम स्वरूप हरिगृह प्रभाव, ओजोन परत अवक्षेप, पीछे हटते हिमनद तथा निम्नकृत क्या भूमियां और जैसे गंभीर समस्या उत्पन्न हो रही है जो स्वयं मानव के जो है अस्तित्व को चुनौती जो है दे रही है। अतः नवनिश्चयवाद की विचारधारा मानव तथा प्रकृति के मध्य मध्य की एक संतुलन स्थापित करने की बात करती है। तो ये तो ये क्या था, यानी किसने किसकी बीच की बात कर रही है, ये नवनिश्चयवाद जो है ये जो है संभववाद और निश्चयवाद विचारधारा की बीच की विचारधारा है, है ना, दोनों का जो है ये समर्थन करता है। चलिए, तो ये था आप लोगों का बच्चों क्या था, ग्रिफिथ टेलर जो भूगोलवेत्ता थे उसके अनुसार जो है नवनिश्चयवाद विकल्प विकल्प संकल्पना को स्पष्ट करना था। तो मैंने आपको जैसे बताया ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था जो आप लोग इन चीजों को जो है ना नोट कर लिए होंगे बच्चों। अब हम लोग चलते हैं बच्चों, आप लोगों के लिए एक स्पेशल बैच स्टार्ट किए जो 2025 के वाले बच्चों के लिए। हम लोग अगर आप तैयारी आपका नहीं हो पाया, आप काफी परेशान हैं, तो बच्चों निश्चिंत रह जाइए, क्योंकि हम लोग एक बैच लेके आए हैं जिसका नाम क्या है, टॉपर बैच। जैसे कि आप देख पा रहे हैं टॉपर बैच। आप देखिए इसमें आपको क्या क्या मिलने वाला है, daily live classes, all subject chapter wise notes, weekly test, monthly test, chapter wise quiz, आपका मॉडल पेपर, प्रीवियस ईयर का यानी क्वेश्चन बैंक आपको दिया जाएगा, practice set, important question with answer, ये सारा चीज आपको जो है ना ये मिलने वाला। साथ साथ में आपको एग्जाम, स्पेशल एग्जाम का टिप्स दिया जाएगा, ऑल सब्जेक्ट चैप्टर वाइज आपको वीडियो लेक्चर भी मिलने वाला है। कभी भी आप हमें कॉल मैसेज करके पूछ सकते हैं, सारी जानकारी दे दिया जा सकता है। इस बैच का नाम क्या है बच्चों, कोर्स का नाम क्या है, टॉपर बैच। इस बैच को ज्वाइन कैसे करें, तो इसके लिए आपको सबसे पहले एडमिशन करना पड़ेगा। एडमिशन फी ओनली जो है पहले क्या था उन्नीस सौ निन्यानवे था, लेकिन अभी क्या है ऑफर में चल रहा है, जो मात्र हम लोग जो अभी नौ सौ निन्यानवे रुपया में जो आपको पूरा कोर्स कंप्लीट करवाते हैं। इसके लिए आपको जो है Board Exam Study ऐप को इंस्टॉल करना पड़ेगा। किससे, प्ले स्टोर में जाकर के आपको इंस्टॉल करना है। उसके बाद जो आप यानी क्या करेंगे, मतलब पेड कोर्स में जाना और वहां से जाकर के उसको परचेज कर लेना है टॉपर बैच को। अगर उसके बाद अगर आपको दिक्कत हो रही किसी प्रकार का तो आप फोन पे, पेटीएम या गूगल पे या किसी के माध्यम से पेमेंट करके आपको इसी नंबर पे जो है फोन पे में मतलब व्हाट्सएप में आपको सेंड करना है। उसके बाद स्टूडेंट नेम, सब्जेक्ट नेम, ये सारा चीज लेकर के आप हमें सेंड करें। उसके बाद जो है आपको यानी क्या ऐड कर दिया जाएगा एप्लीकेशन में। तो डियर उम्मीद है कि इन सभी चीजों के बारे में आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट आपको आपके अंदर नहीं होना चाहिए। आप लोग जितने सारे बच्चे आप लोग नए आ रहे हैं बच्चों, सबसे पहले आप लोग जो है शेयर करें आप लोग दोस्तों के साथ, और जो बच्चे नए हैं आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए बच्चों यहीं तक आज के क्लास को एंड करते हैं। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।